स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे हरियाणा पुलिस का जो आपका 18 और 19 तारीख को पेपर लगा हुआ है, उसके लिए हम लोग Expected Paper देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, 1526 ईस्वी में हरियाणा में किस स्थान पर बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? चार ऑप्शन है, पानीपत, जींद, कुरुक्षेत्र और तावड़ू। तो इसमें से कौन सा आंसर होगा? तो ऑप्शन ए हो जाएगा पानीपत। अगला क्वेश्चन है, तराइन के प्रथम युद्ध में निम्न में से कौन पराजित हुआ? तो ऑप्शन ए पृथ्वीराज द्वितीय, पृथ्वीराज प्रथम, पृथ्वीराज तृतीय, मोहम्मद गौरी। तो इसमें से कौन पराजित हुआ? Option D Mohammad Ghori. Narnaul के सतनामियों ने किसके शासनकाल में विद्रोह किया? Option A Babur, option B Shahjahan और option C Aurangzeb, option D Jahangir. तो इसमें कौन सा आंसर हो सकता है? Option C Aurangzeb. अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल हरियाणा में सर्वप्रथम कहाँ पर बजा? झज्जर, रेवाड़ी, अंबाला या हिसार। तो चार में से कौन सा हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा ऑप्शन सी अंबाला। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय पानीपत से थानेसर क्रांति का नेतृत्व जो है वो कौन कर कौन कर रहा था? Option A Imam Ali Qalandar, option B Hasan Ali, option C Aminuddin और ऑप्शन डी साबर खां। तो इसमें से कौन सा आंसर होगा आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए इमाम अली कलंदर। आधुनिक हरियाणा का निर्माता किसे कहा जाता है? तो आधुनिक हरियाणा का निर्माता ऑप्शन ए भजनलाल को कहते हैं या चौधरी बंसीलाल या चौधरी देवीलाल, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा आंसर होगा आपको कमेंट करके इसका आंसर बताना है। एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष तक हरियाणा के प्रत्येक जिले में कांग्रेस की स्थापना हो चुकी थी? ऑप्शन ए वर्ष 1911, ऑप्शन बी वर्ष 1907, ऑप्शन सी वर्ष 1909, ऑप्शन डी वर्ष 1901। तो इसमें से कौन सा आपका आंसर होगा? ऑप्शन बी वर्ष 1907 तक स्थापना हो चुकी थी। अगला है, 30 जुलाई 1919 को गांधी जी को किस जिले में गिरफ्तार किया गया? Option A Hisar, option B Rohtak, C है पानीपत और डी है सोनीपत। तो इसका आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन ए हो जाएगा हिसार।
अगला क्वेश्चन है, चौधरी देवीलाल का जो जन्म है वो किस ज़िले में हुआ था? Option A Faridabad, option B Hisar, option C Gurugram या सिरसा। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, सिरसा में हुआ था, सिरसा। हरियाणा एक लैंड लॉक्ड राज्य है जो निम्न अक्षांशों के बीच स्थित है। थोड़ा टाइम दे रहा हूँ तो आपको बताना आंसर इसका क्या होगा। आप पढ़ सकते हैं सारे कमेंट, सारे ऑप्शन पढ़ सकते हैं, उसके बाद आंसर बताइए। तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, सत्ताईस डिग्री उनतालीस मिनट से तीस डिग्री पचपन मिनट उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेखों की जो भाषा है वो कौन सी है? कुछ सेकंड का टाइम दे रहा हूँ आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, प्राकृत भाषा। अगला है हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट मुख्यतः किसके कारण होता है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा गाइस, जल्दी कमेंट करके बताइए। तो ये हो जाएगा option C, carbon dioxide, CO two. अगला है भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मानसराम निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, मेघालय, मेघालय। अगला क्वेश्चन है, पूना पैक्ट निम्न में से किससे संबंधित है? आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, दलितों से संबंधित है। यूनेस्को का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, पेरिस। द्वितीय पंचवर्षीय योजना आधारित थी, आपको कमेंट करके बताना है। तो ये हो जाएगा गाइस आपका option A, PC Mahalanobis model पर। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से कौन मुस्लिम सेनापति मारा गया? आपको कमेंट करके बताना है गाइस। चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, इब्राहिम खां गार्दी। अगला है यूरो जो है वो कहाँ की मुद्रा है? यूरो जो है वो कहाँ की मुद्रा है? चार ऑप्शन है।
तो यूरो जो मुद्रा है गाइस वो है ऑप्शन बी, यूरोपियन समूह की मुद्रा है। अगला है, कमज़ोर वर्गों के लिए भारतीय संविधान में आरक्षण का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो चार ऑप्शन है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, अनुच्छेद 16। अगला क्वेश्चन है, संविधान में संशोधन कौन करता है? तो संविधान में संशोधन जो करता है ऑप्शन सी हो जाएगा, संसद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है? कमेंट करके आंसर बताइए। थोड़ा टाइम देता हूँ, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, साढ़े तेईस डिग्री। वुड का डिस्पैच निम्न में से किससे संबंधित था? चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, एजुकेशन, शिक्षा से संबंधित था। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है, तो ये मनाया जाता है ऑप्शन बी, 22 अप्रैल। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वो कितनी हो सकती है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो ये हो सकती है ऑप्शन बी, 250 हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, कांच में से गुजरने पर प्रकाश के किस रंग की चाल जो है वो सबसे कम होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बैगनी। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फुटबॉल के खेल से संबंधित नहीं है? कमेंट करके बताइए। तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, एक्स्ट्रा कवर, ये क्रिकेट से संबंधित होता है। और जो पास है, सडन डेथ, पेनल्टी किक, ये फुटबॉल से संबंधित है। कृषि के क्षेत्र से संबंधित पुरस्कार है, तो कौन सा है पुरस्कार? चार ऑप्शन है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी, बोरलाग पुरस्कार। अगला स्कर्वी रोग जो है किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो ये हो जाएगा विटामिन सी। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है?
तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी राजस्थान। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी बदरुद्दीन तैयब जी। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा धातु नहीं है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी सल्फर। सल्फर जो होती है ये एक गैस होती है, और बाकी के जीन जैसे कि मरकरी जिसको एच जी भी कहते हैं, पारा भी कहते हैं, आयरन और कॉपर, ये सभी क्या हैं? ये सभी धातुएं हैं। अगला सेज का पूर्ण रूप क्या है? तो सेज का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? तो ये होगा option B special economic zone. अगला है ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी रावी नदी का उल्लेख नहीं है। नेक्स्ट है जम्मू श्रीनगर मार्ग किस दर्रे से होकर जाता है? तो ये होगा ऑप्शन बी बनिहाल दर्रा। निम्नलिखित में से किसे भारत की इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से जाना जाता है? तो गाइस ये हो जाएगा ऑप्शन ए बंगलुरु। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है? चार ऑप्शन है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी पहले घास होगी, घास को कीट खाएगा, फिर कीट को मेढक खाएगा और मेढक को सर्प और सर्प को गरुड़। ये सही हो जाएगा। मौसमी घटनाएँ वायुमंडल की किस परत में घटित होती हैं? तो ये घटित होती हैं ऑप्शन सी क्षोभ मंडल। विश्व बैंक जिसे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण तथा विकास बैंक भी कहते हैं का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है option B Washington DC. Washington DC. Jain तीर्थंकर महावीर ने निम्न में से कहाँ शरीर का त्याग किया था?
तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी पावापुरी। अगला है रथ यात्रा महोत्सव का आयोजन कहाँ पर होता है? चार ऑप्शन है, तो ये होता है ऑप्शन ए पुरी में होता है। अगला क्वेश्चन गाइस देख लेते हैं। डायनामाइट का आविष्कार करने वाले स्वीडिश वैज्ञानिक का नाम क्या था? तो डायनामाइट का आविष्कार करने वाले स्वीडिश वैज्ञानिक थे कौन थे? Option A Alfred Bernhard Nobel. निम्न में से किस गुप्त शासक को मुद्राओं पर वीणा बजाते हुए दिखाया गया है? चार ऑप्शन है, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन बी समुद्रगुप्त। अगला है चटगांव विद्रोह से कौन संबंधित थे? तो चटगांव विद्रोह से संबंधित कौन थे? तो ऑप्शन बी हो जाएगा सूर्य सेन। विमुद्रीकरण क्या होता है? तो विमुद्रीकरण होता है, चार ऑप्शन है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी पुराने नोटों का चलन बंद कर देना। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है ऑप्शन बी पाँच जून को। अगला है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो ये था ऑप्शन ए नगेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से किसे भारत का शेक्सपियर कहा जाता है? चार ऑप्शन है, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन ए कालिदास को कहा जाता है। ग्रहों का उनके आकार के आधार पर घटता क्रम कौन सा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए पहला है बृहस्पति, दूसरा है शनि, फिर पृथ्वी, उसके बाद बुध। सीएनजी का विस्तृत रूप क्या है? तो सीएनजी का विस्तृत रूप होता है option A compressed natural gas.
अगला है मृग मरीचिका का कारण क्या है? तो मृग मरीचिका का कारण होता है ऑप्शन बी, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। भारतीय संसद का कौन सा सदन निम्न सदन कहलाता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, लोकसभा। भारत का सरकारी दस्तावेज जो तथ्यों सहित प्रकाशित किया जाता है क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ऑप्शन बी, वाइट पेपर। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन बी, कोयम्बटूर में। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है, तो अर्जुन पुरस्कार किसमें दिया जाता है? तो ये दिया जाता है ऑप्शन बी, खेलकूद में श्रेष्ठ निष्पादन के लिए। क्वेश्चन है, ओलंपिक खेल जो हैं कितने वर्षों के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं? तो गाइस ये आयोजित किए जाते हैं ऑप्शन सी, चार वर्षों के अंतराल में। अगला है, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र का विकास लक्ष्य से अधिक हुआ था? तो ये होगा ऑप्शन डी, पहली। किस उर्वरक के उपभोग हेतु भारत पूरी तरह से आयात पर निर्भर है? तो इसका आंसर क्या होगा कमेंट करके बताइए। तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, पोटास। नेक्स्ट है, ऊसर मृदा सुधारक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है option C, gypsum. Next question है, भारत में नीचे दिए गए खाद्यान्नों के उत्पादन मिलियन टन में का सही ह्रासमान क्रम कौन सा है? कमेंट करके बताइए। तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, चावल, गेहूं, मोटे अनाज और दालें। चावल, गेहूं, मोटे अनाज और दालें। संतुलित आहार के निमित्त एक व्यक्ति को प्रतिदिन कितना दूध लेने की संस्तुति की गई है? कमेंट करके बताइए।
तो ऑप्शन ए हो जाएगा 280 ग्राम। अगला क्वेश्चन है, सघन पशु विकास कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, तृतीय पंचवर्षीय योजना। कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन है, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन सी, रैम। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Random access memory. Access memory. Program input. अगला क्वेश्चन है, इनपुट, प्रोग्राम इनपुट और आउटपुट के बीच का समय क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है option A, turn around time. जो व्यक्ति इंटरनेट की छानबीन करता है करता हुआ ऑनलाइन अत्यधिक समय व्यतीत करता है, उसका वर्णन करने के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला शब्द क्या है? कमेंट करके बताइए इसका आंसर। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी, नेट गुरु। अगला क्वेश्चन है, लोकप्रिय खोज इंजन गूगल का नाम गूगल शब्द से व्युत्पन्न किया गया है, इस शब्द का क्या अर्थ है? तो इस शब्द का अर्थ हो जाएगा ऑप्शन डी, संख्या एक जिसके बाद एक सौ शून्य हो। सीपीयू का कौन सा भाग प्रोग्राम के अनुदेशों के निष्पादन का चयन, निर्वचन और मॉनिटर करता है? तो ये हो जाएगा option C, control unit, CU. अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के एक भाग से दूसरे भाग में सिग्नल भेजने वाले इलेक्ट्रॉनिक पथ को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो उसको कहते हैं ऑप्शन सी, बस कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है आपका। खालिस्तान है, दो पक्षों के बीच संप्रेषण करने का एक ऐसा समझौता है जो यह बताता है कि संप्रेषण कैसे किया जाए। तो इसका क्या होगा? Option D, protocol. अगला क्वेश्चन है आपका, व्यावसायिक रूप से प्रयोग किया जाने वाला पहला कंप्यूटर कौन सा था? तो ये था ऑप्शन सी यूनिपैक। अगला क्वेश्चन है, बेतार नेटवर्किंग स्थापित करने के लिए किस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है? तो ये हो जाएगा, चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा होगा? Option D Bluetooth. प्रोग्रामिंग में कुछ स्थान कुछ कथनों की बार बार पुनरावृत्ति को प्रायः क्या कहते हैं? तो चार ऑप्शन है, तो इसको कहते हैं ऑप्शन सी लूपिंग। अब करेंगे रीजनिंग के क्वेश्चन। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, उस आरेख को चुनिए जो दिए गए वर्गों के बीच का संबंध सही निरूपण करता है, जैसे कि ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है और वातावरण है। तो इसमें जो हो जाएगा ऑप्शन डी, बड़ा वाला जो भाग होगा ये होगा आपका वातावरण। और वातावरण में कौन कौन से गैसें हैं? तो एक हो जाएगी ऑक्सीजन, दूसरी हो जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड CO2। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है गाइस, रमेश और सुरेश क्या हैं? भाई भाई हैं। तो लिख देते हैं नीचे, रमेश और सुरेश क्या हैं? आपस में भाई भाई हैं। इनका जेंडर जो है पहले से ही डिसाइड डिसाइड है। तो ये दोनों क्या हैं? आपस में भाई भाई हैं। आगे क्या कहता है, राखी और गीता आपस में बहनें हैं। तो राखी और गीता, राखी लिख दिया, एक गीता लिख दिया, ये दोनों क्या हैं? आपस में बहनें हैं। अब क्या कहता है, रमेश का लड़का, तो ये रमेश का एक कोई लड़का है, तो ये जो लड़का है गाइस, एक पहले एक चीज़ देखिए, रमेश और सुरेश भाई भाई हैं, तो सुरेश जो है इसका क्या लगेगा? चाचा लगेगा। और तो इसमें क्या कहता है, रमेश का लड़का गीता का भाई है, तो किसका भाई है? गीता का भाई है। तो गीता का जब भाई है तो रमेश का लड़का जो हो गया और रमेश की लड़की गीता हो गई, हो गया गाइस। और तो बताइए सुरेश का राखी से क्या संबंध होगा? तो राखी से जो संबंध होगा, क्योंकि गीता और राखी भाई भाई हैं और रमेश की बेटी है गीता और राखी भी बेटी है, तो सुरेश क्या लगेगा इसका? चाचा। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस, प्रश्न संख्या अठहत्तर से उन्यासी के लिए है। नीचे एक श्रेणी दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है। दिए गए विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन कीजिए जो श्रेणी को पूर्ण करे। यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा।
तो क्या करेंगे गाइस, सबसे पहले आप एक और एक को जोड़ दीजिए तो आपको क्या मिल जाता है, दो। फिर आप एक और दो को जोड़ दीजिए तो आपको क्या मिल जाता है, तीन। फिर दो और तीन को जोड़ दीजिए तो आपको क्या मिल जाता है, पाँच। अब तीन और पाँच को जोड़ेंगे तो आपका क्या मिलेगा, आठ। आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है A Z comma C X comma F U, तो यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर गाइस क्या आएगा आपको बता देता हूँ। थोड़ा सा छोटा करते हैं उसके बाद आपको समझाते हैं। सभी अल्फ़ाबेट लिख देते हैं, ए जेड, उसके बाद है सी एक्स, उसके बाद है एफ यू। देखिए ए का जो अल्फ़ाबेट कोड होता है वो क्या होता है, तो गाइस सबसे पहले हम लोग ए से सी बना देते हैं। ए से सी बनाया तो ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, सी का होता है तीन, तो कितना जुड़ा, दो जुड़ा। अब हम लोग सी से एफ बनाएंगे पहला अल्फ़ाबेट, सी का होता है तीन, एफ का होता है सिक्स, तो कितना जुड़ा, तीन जुड़ा। तो एक में दो जुड़ा, एक में तीन जुड़ा, तो आगे कितना जुड़ेगा, चार। तो छः में चार जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, दस। और दस किसका अल्फ़ाबेट होता है, जे का। और जे का विपरीत क्या होता है, जे का जो विपरीत हो जाएगा क्यू हो जाएगा। तो ऑप्शन सी में आपका आंसर मिल गया, तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या अस्सी से इक्यासी के लिए निर्देश है, निम्नलिखित विकल्पों में से संबंधित शब्द संख्या का चयन कीजिए। जैसे कि आंखों से जब आंसू निकलते हैं तो जिस प्रकार देखिए आंखों का संबंध आंसू से है तो उसका अगला संबंध हमें निकालना है। तो देखिए आंखों से क्या निकलते हैं, आंसू निकलते हैं, उसी प्रकार ज्वालामुखी से क्या निकलता है, लावा। तो option B is right answer. अगला है चार सौ चौदह का संबंध है छः सौ छत्तीस है, तो तीन सौ पच्चीस का संबंध निकालना है। तो देखिए चार सौ चौदह से हम लोग क्या बनाते हैं, रुक जाइए, चार सौ चौदह से हम लोग क्या बनाएंगे, छः सौ छत्तीस। कैसे बनाएंगे, सभी डिजिट में दो दो जोड़ दो, चार सौ चौदह के सारे डिजिट में दो दो जोड़ दो, तो क्या आ जाता है, छः तीन छः, छः सौ छत्तीस बन गया। यही तरीका हम लोग तीन सौ पच्चीस के लिए करेंगे। तो तीन सौ पच्चीस लिखा और सभी में दो दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच ये हो गया, चार ये हो गया, और इसमें दो जोड़ा सात हो जाएगा, पाँच सौ सैंतालीस। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बढ़ते अपराधों पर पुलिस के नियंत्रण न कर पाने के क्या कारण हैं? चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है। तो ऑप्शन डी, पहला है पुलिस के आधुनिक अपराधों से निपटने में दक्षता का न होना, पुलिस में फैला भ्रष्टाचार और कुख्यात अपराधियों को प्रभावशाली लोगों द्वारा संरक्षण। अगला है सांप्रदायिक सद्भाव मजबूत बनाने के लिए क्या करना चाहिए?
तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। पहला है जातीय संगठनों पर रोक लगानी चाहिए और सांप्रदायिक शिक्षण संस्थाओं पर रोक और सांप्रदायिक साहित्य पर प्रतिबंध। अगला है दो घनों के आयतनों का अनुपात इतना है, मतलब पहले घन का आयतन और दूसरे घन का आयतन, इसका अनुपात क्या है, ये दिया हुआ है सत्ताईस अनुपात चौंसठ। और घन का अनुपात क्या होता है, भुजा क्यूब। पहले को हम लोग ए वन मान लेते हैं, दूसरे को ए टू मान लेते हैं और इनका क्यूब मान लेते हैं, ये आयतन होता है। और ये कितना दिया हुआ है, सत्ताईस बटे चौंसठ। तो ए वन बटे ए टू क्या हो जाएगा, तीन बटे चार। तो इनकी भुजाओं का रेशियो कितना आ गया, तीन बटे चार या तीन रेशियो चार। तो option B is right answer. Guys अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या को तीन सौ सत्तावन से भाग देने पर शेष जो है उनतालीस बचता है, यदि उस संख्या को सत्रह से भाग दें तो शेष क्या बचेगा। तो आप डायरेक्ट उनतालीस में सत्रह का डिवाइड कर दीजिएगा तो आपका शेष कितना बचेगा, तो सत्रह दूनी चौंतीस बचा पाँच, और पाँच में पॉइंट लगाएंगे, देखिए दो बार भाग जा रहा है आपका और शेष कितना बच रहा है, पाँच। तो आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है, एक समूह की पांच संख्याओं का औसत। देखिए औसत बराबर क्या होता है, ये होता है पदों का योगफल बटे पदों की संख्या, पदों की संख्या। और जो कि पांच संख्याओं का औसत दिया हुआ है दस, तो पांच संख्याओं का औसत है दस is equal to पदों का योगफल हम लोग मान लेते हैं, क्या माने हम लोग मान लेते हैं एक्स, और बटे पदों की संख्या, मतलब कितनी संख्या है टोटल पाँच, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पचास। अब क्या कहता है, इस समूह में कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि नए समूह का औसत बारह हो जाए। तो गाइस आपकी पदों का योगफल आ गया है पचास, मतलब पतलों पदों की संख्या आ गई पचास। इसमें मान लेते हैं हम लोग एक क्या जोड़ लें, इसमें एक संख्या और जोड़ लें, मान लेते हैं बाई जोड़ लें, तो वो औसत उसका कितना हो जाता है फिर बारह हो जाता है। तो पदों का योगफल बाटे पदों की संख्या होती है, तो औसत आपका बारह हो गया और पदों की संख्या, पदों का योगफल तो कर दिया और पदों की संख्या कितनी हो गई, तो पदों की संख्या टोटल हो जाएगी छः, क्योंकि पहले पाँच थी अब हो गई छः। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास प्लस बाईस इक्वल टू क्या हो जाएगा, बाछंग बहत्तर। तो बाई की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, जो हमें निकालनी है, तो बाई की वैल्यू आपकी आ जाएगी बाईस।
तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि तीन संख्याएं जो हैं एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है तो इनका रेशियो दिया हुआ है संख्याओं का, अगर रेशियो को संख्या बनाने बनाना चाहें तो क्या करेंगे, तो सभी में x का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पहली संख्या हो जाएगी एक एक्स, दूसरी हो जाएगी टू एक्स, तीसरी हो जाएगी थ्री एक्स। अब संख्याएं आपको मालूम हो गई जिसमें x लगा दिया है, तथा इनका महत्तम समापवर्तक कितना है, एच सी एफ आपका कितना है बारह। तो हमें संख्याएं बतानी क्या होगा, तो इस बारह का मल्टीप्लाई x में कर देंगे तो एक गुणे बारह कितना हो जाएगी, पहली संख्या बारह, फिर दूसरी है टू एक्स, तो टू इंटू बारह कितनी हो जाएगी चौबीस, तीसरी है थ्री एक्स, तो तीन में बारह का मल्टीप्लाई होगा तो आपका कितना हो जाएगा छत्तीस। तो तीनों संख्याएं आपकी कितनी आ गई बारह चौबीस छत्तीस। Option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, पी की आय क्यू की आय से बीस परसेंट अधिक है, मतलब मान लेते हैं अगर क्यू की आय हंड्रेड है तो पी की आय कितनी हो जाएगी एक सौ बीस, क्योंकि बीस परसेंट अधिक है। अब क्या कहता है, क्यू की आय पी की आय से कितनी प्रतिशत कम है, मतलब क्यू की आय जो है और पी से कितनी कम है। तो देखिए टोटल कितनी कम हो रही है बीस। अब बटे में क्या आएगा, किससे, जिससे की जा रही है तुलना, किससे की जा रही है, पी की आय से, तो एक सौ बीस बटे में आ जाएगा। और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड का मल्टीप्लाई, एक जीरो से एक जीरो कटा, अब दो छंग बारह और दो पंजे दस, अब दो तिया छः और ये हो जाएगा पचास बटे तीन। पचास बटे तीन का मतलब क्या होता है आपका, ये हो जाएगा सोलह पॉइंट छः प्रतिशत। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन है, अट्ठाईस रुपये में ग्यारह संतरे खरीद कर, मतलब ग्यारह संतरे कितने में खरीद रहा है, तो अट्ठाईस रुपये में, तो एक संतरा कितने रुपए में खरीदेगा, अट्ठाईस बटे ग्यारह। हो गया गाइस। अब क्या कह रहा है, अट्ठाईस रुपये में नौ संतरे के भाव से बेच देता है, मतलब नौ संतरे कितने में बेच रहा है, अट्ठाईस रुपये में, तो एक संतरा कितने में बेचेगा, अट्ठाईस बटे नौ बेच दिया। ये हो जाएगा एस पी और ये हो जाएगा सी पी। अब देखिए प्रतिशत लाभ बताना है, तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट कितना होता है, एस पी माइनस सी पी बटे सी पी इंटू हंड्रेड। अब देखिए एस पी कितना है अट्ठाईस बटे नौ और सी पी कितना है अट्ठाईस बटे ग्यारह, और बटे में सी पी आएगा, सी पी कितना है अट्ठाईस बटे ग्यारह और इंटू हंड्रेड। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा, तो ये आ जाएगा आपका बाईस सही दो बटे नौ percent. Option D is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
गाइस अगला क्वेश्चन है सात बटे आठ, आठ बटे सात, एक बटा दो, तीन बटे चार। कहता क्या आगे के योग, मतलब इन चारों फ्रैक्शनों का अगर योग कर दें, उनका योग पाँच में कितना अंतर होगा। तो इनका योग करके आपको क्या करना है, पाँच में से घटा देना है। तो सबसे पहले योग कर देते हैं, सात बटे आठ प्लस आठ बटे सात प्लस एक बटा दो प्लस तीन बटे चार। इनका योग करने पर आपका क्या आएगा, एलसीएम। एलसीएम आ जाएगा छप्पन और ऊपर कितना हो जाएगा उनचास, ये हो जाएगा चौंसठ, ये हो जाएगा दूसरे में, और तीसरे में कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, और चौथे में कितना हो जाएगा आपका, एलसीएम लेना तो आता ही होगा आपको, ये हो जाएगा बयालीस, और ये कितना आ जाएगा एक सौ तिरासी बटे छप्पन। अब क्या करना है, पाँच में से इसको घटा देंगे तो आगे क्या हो जाएगा पाँच माइनस एक सौ तिरासी बटे छप्पन। तो इसको घटाएंगे तो आपका आंसर कितना सही आएगा, एक सही इकतालीस बटे छप्पन। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान 600 मीटर लंबी रेलगाड़ी को 800 मीटर लंबी सुरंग को पार करने में कितना समय लगेगा। यहाँ देखिए यूनिट मीटर में है, ऊपर है किलोमीटर में। तो चाल आपकी है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा साठ इंटू पाँच बटे अठारह। पाँच बटे अठारह क्यों किया, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये हो गया। अब आप, आपकी टोटल लेंथ कितनी है, 600 प्लस 800, तो टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी 1400। अब आपको टाइम बताना है, टाइम इक्वल टू बताना है। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, और समय इक्वल टू क्या हो जाएगा, दूरी बटे चाल। तो चौदह सौ बटे साठ इंटू पाँच बटे अठारह, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, और ये काटने पर जो आंसर आएगा आपका कितना निकलेगा गाइस, आपको बता देता हूँ, चौरासी सेकेंड। अठारह ऊपर चला जाएगा ये, तो आपका आंसर चौरासी सेकंड निकलेगा। Option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है एक बटे, ये पूरा समीकरण को हम लोगों को सॉल्व करना है। तो एक बटे चार माइनस एक बटे, अब इस वाले में एलसीएम क्या होगा, सात होगा, सात ले लिया, ऊपर कितना हो जाएगा चौदह माइनस एक, तो आगे क्या आएगा एक बटे चार माइनस एक बटे तेरह बटे सात, तो सात ऊपर जाएगा ये, तो आपका कितना आ जाएगा एक बटे चार माइनस सात बटे तेरह। अब नीचे कितना एलसीएम होगा तेरह, तो यहाँ पर हो जाएगा तेरह चक्कू बावन माइनस सात, ये तेरह ऊपर चला जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा तेरह बटे बावन से सात जाएगा आपका पैंतालीस आ जाएगा, तेरह बटे पैंतालीस। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, सत्ताईस अनुपात बयालीस समानुपात क्वेश्चन मार्क और तीन सौ अठहत्तर है। यहाँ पर प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो सत्ताईस बटे बयालीस हो जाएगा। अनुपात को क्या लिख सकते हैं, बटे में, और समानुपात बराबर क्या होता है, बराबर होता है, और क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लेंगे और ये हो जाएगा तीन सौ अठहत्तर। तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, सत्ताईस इंटू तीन सौ अठारह और बटे में बयालीस। इसको सॉल्व करने पर आंसर आएगा दो सौ तैंतालीस। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, शत्रु का समानार्थक शब्द क्या है। चार ऑप्शन है, तो ये हो जाएगा अरि। और स्पष्ट का विलोम शब्द क्या होगा, तो ये हो जाएगा अस्पृश्य। कौन सा शब्द दास का पर्यायवाची नहीं है, तो ऑप्शन बी परिकर। बाकी के तीन है जैसे कि अनुचर, भृत्य और सेवक, ये तीनों हैं दास के पर्यायवाची। अब इंग्लिश के क्वेश्चन है, डायरेक्शन दिया है अट्ठानवे से सौ के लिए निर्देश है, choose the most appropriate words to fill in the blanks. तो अट्ठानवे में खाली स्थान है, आगे है हैव ए ब्यूटीफुल हॉर्न्स, तो यहाँ पर क्या भरेंगे, those dear. अगला है वन should do खाली स्थान ड्यूटी ऑनेस्टली, तो यहाँ पर क्या भरेंगे, तो बंस, बन के साथ आता है बंस। अगला है खाली स्थान पीपुल वर प्रेजेंट there, तो यहाँ पर क्या भरेंगे, ए फ्यू। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।